Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा UGC NET दिसंबर 2023 का Online Form आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इसकी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी आपको UGC NET की ऑफिशियल वेबसाइट पर या वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे Jobrasta डॉट कॉम पर आपको फ्रेंड्स देखने को मिल जाएगी। वहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं UGC NET दिसंबर 2023 के लिए, तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। अप्लाई करने से पहले इसका जो इन्फॉर्मेशन वाउचर है ये आप ध्यान से ज़रूर पढ़ें। इसमें आपको जो भी इंस्ट्रक्शंस चेक करने हैं वो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। आपकी क्या एज लिमिट है, क्वालिफिकेशन क्या है, एग्जाम सिटी क्या है, लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट क्या क्या है, वो सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। 30 सितंबर 2023 से 28 अक्टूबर 2023 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अब बात करते हैं Form Apply की, तो ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है जहां से आप इसमें आवेदन करेंगे। यहाँ पर लॉगिन सेक्शन आपको मिलता है। लॉगिन करने के लिए सबसे पहले रजिस्टर करना होगा, तो न्यू कैंडिडेट रजिस्टर here का आपको ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स इंफॉर्मेशन बुलेटिन का ऑप्शन है और इसके बाद आपको फीस दी गई है। नीचे आपको यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपके जो फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर है उसके बारे में आपको यहाँ पर जानकारी प्रोवाइड की गई है। नीचे आने पर आपको यहाँ पर देखिए पासवर्ड से रिलेटेड जानकारी मिल जाती है और उसके बाद आप यहाँ पर I have download पर क्लिक करेंगे और क्लिक here to proceed पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपका फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा। और ये ध्यान रखिएगा, जो भी जानकारी मैं यहाँ पर फिल कर रहा हूँ ये सिर्फ सैंपल के तौर पर फिल कर रहा हूँ, आपकी जो एक्चुअल जानकारी है वो ही आपको यहाँ पर फिल करनी है। तो सबसे पहले यहाँ पर है आपका नेम, तो आपको यहाँ पर कैंडिडेट का नाम देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर फादर नेम देना है और इसके बाद आपको मदर नेम यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आपके डीओबी का, मीन्स डेट ऑफ बर्थ का। तो डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर एंटर करनी है, डेट, मंथ एंड ईयर, ये आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। इसके बाद है आपकी मेल आईडी, जो कि दो बार आपको यहाँ पर एंटर करनी है। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करना है, मोबाइल नंबर एंटर करना है, कोई अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर है तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। आईडी टाइप में ड्राइविंग लाइसेंस है, पैन कार्ड है, पासपोर्ट है, राशन कार्ड है, वोटर आईडी है। और इसके अलावा मान लीजिए आपके पास आधार कार्ड है तो आप other government ID proof select कर सकते हैं और उस आईडी प्रूफ का नंबर आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। इसके बाद है यहाँ पर प्रेजेंट एड्रेस। अब आपका जो भी एक्चुअल एड्रेस है वो आपको यहाँ पर देना होगा और जैसा मैंने कहा मैं सिर्फ यहाँ पर सैंपल के तौर पर एंटर कर रहा हूँ, आपका एक्चुअल डाटा आपको देना है। इसके बाद लोकल्टी आप दीजिए, कंट्री सेलेक्ट कीजिए, स्टेट कौन सा है वो आपको देना है, डिस्ट्रिक्ट आपका कौन सा है वो आपको देना है और आपको आपका यहाँ पर पिन कोड एंटर करना होगा।
तो बेसिक जानकारी है आपके एड्रेस की जो कि आपको फिल करना है। अगर आपका प्रेजेंट और आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप सेम पर क्लिक कीजिए, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद है पासवर्ड। पासवर्ड देखिए फ्रेंड्स कैसा होना चाहिए, तो पासवर्ड में फ्रेंड्स आपके देखिए अपर केस होने चाहिए, आपके स्पेशल कैरेक्टर होने चाहिए, लोअर केस होने चाहिए और ये आठ से तेरह कैरेक्टर के बीच में होना चाहिए। अब देखिए जो पासवर्ड है वो मैं आपको यहाँ पर जो मेल आईडी ऑप्शन है यहाँ पर शो करता हूँ लिखकर। जैसे आप अपर केस यूज़ कर सकते हैं, आप स्मॉल लेटर्स यूज़ कर सकते हैं, आप नंबर्स यूज़ कर सकते हैं और आप कोई भी special character at the rate star hash आप कोई भी पासवर्ड यहाँ पर बना सकते हैं। बस ध्यान रखिएगा upper case, lower case, number और स्पेशल कैरेक्टर आपके उस पासवर्ड में होने चाहिए। तो पासवर्ड आपको यहाँ कंफर्म करना है। सिक्योरिटी क्वेश्चन में आप दो में से कोई भी एक आंसर ले सकते हैं और उसका आंसर आप दे सकते हैं। इस कैप्चा कोड को आपको फिल करना है और उसके बाद यहाँ से सबमिट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पर प्रीव्यू सेक्शन ओपन होगा, जहाँ पर आप अपना नाम, father name, mother name, date of birth, mobile number, mail ID और जेंडर, आप आपने अगर ये चेक कर लिया है और ये सभी सही है तो आप इसे टिक करेंगे। इसके बाद यहाँ से I agree करेंगे और उसके बाद सबमिट एंड सेंड ओटीपी करेंगे। आपके पास एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको वेरीफाई करनी होगी। तो फ्रेंड्स ओटीपी सेक्शन में आपको यहाँ पर ओटीपी एंटर करना है और उसके बाद यहाँ से वेरीफाई कर लेना है। ओटीपी वेरीफाई होने के बाद फ्रेंड्स देखिए जो एप्लीकेशन नंबर है ये आपकी मेल आईडी पर आपको सेंड कर दिया जाएगा। इसके बाद जो आपने पासवर्ड बनाया होगा वो पासवर्ड और जो एक कैप्चा कोड आपको दिया गया है ये फिल करने के बाद आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने पोर्टल पर यहाँ पर लॉगिन हो जाते हैं। पोर्टल पर लॉगिन होने के बाद आपको देखिए जो रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन है ये आपका कंप्लीट हो गया है। अब आपको एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट करना है और लास्ट टाइम आपके पेमेंट का रहेगा। तो आपको कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। साथ में फ्रेंड्स यहाँ पर अप्लाई करने से पहले देखिए एक ऑप्शन है मोबाइल वेरीफाई का, तो आपका जो मोबाइल नंबर है उसको भी आप वेरीफाई जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स ये वेरीफाई करना ज़रूरी है। आप चाहे तो एप्लीकेशन फॉर्म को पहले अप्लाई कर सकते हैं और लास्ट में अपना जो मोबाइल नंबर है वो आप वेरीफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए हमने मोबाइल नंबर भी वेरीफाई कर लिया है, तो आप स्टार्टिंग में या बाद में जब भी करना चाहें मोबाइल नंबर वेरीफाई कर सकते हैं और उसके बाद आप जाएंगे आपके एप्लीकेशन फॉर्म को कंप्लीट करने के लिए। तो फ्रेंड्स एप्लीकेशन फॉर्म को कंप्लीट करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर देखिए कैटेगरी का ऑप्शन मिलता है, तो आप जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी या ईडब्ल्यूएस इनमें से जो भी कैटेगरी आपकी है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तो यहाँ पर आप यस कर सकते हैं, नहीं है तो आप सिंपली नो करेंगे। डायबिटिक कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। एनुअल इनकम आपको बतानी है आपके पेरेंट्स या गार्जियन की कितनी है, वो आप जानकारी प्रोवाइड करेंगे। माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं मतलब जैन, सिख, बौद्ध, पारसी, मुसलमान, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, नहीं तो आप इसमें नो कर सकते हैं।
इसके बाद सब्जेक्ट नेम आपको देना है पीजी एग्जाम का, जो आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन एग्जाम है उसमें फ्रेंड्स आपकी सब्जेक्ट कौन सी रही है, तो आपको यहाँ पर देखिए सभी सब्जेक्ट की लिस्ट मिल जाती है। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका सब्जेक्ट है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इस कैप्चा कोड को यहाँ पर आपको फिल करना है और इसके बाद यहाँ से I agree करना है और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपके एड्रेस का है, तो एड्रेस आपको ऑटोमेटिक यहाँ पर फिलअप मिलेगा जो कि आपने रजिस्ट्रेशन करते समय फिल किया होगा। आपको सिंपली यहाँ पर आपका जो कैप्चा कोड है ये डालकर I agree कर कर सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है, क्या आपके पास आधार कार्ड है। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आप यहाँ पर यस करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो नेक्स्ट ऑप्शन है इसमें आपसे तीन ऑप्शंस पूछे गए हैं कि आप अपनी इच्छा से अपना जो आधार कार्ड नंबर है वो साझा करने के लिए सहमत हैं, या फ्रेंड्स आधार पर जो आपकी जानकारी है आवेदन पत्र में दर्ज की गई जानकारी के समान नहीं है, या अपना नंबर आप साझा करने के इच्छुक नहीं है। तो आप कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, पर आपके आधार कार्ड है तो आप पहला नंबर का ऑप्शन चूज कीजिए, आपका आधार कार्ड नंबर आप यहाँ पर दीजिए और उसके बाद फ्रेंड्स आप इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे, I agree करेंगे और सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपके अप्लाई फॉर का। तो यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन है, असिस्टेंट प्रोफेसर और एक है आपका जेआरएफ एंड असिस्टेंट प्रोफेसर दोनों के लिए। तो आप ओनली असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं आप इसे सेलेक्ट करेंगे, जेआरएफ एंड असिस्टेंट प्रोफेसर दोनों के लिए सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आप इसे सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद है सब्जेक्ट, आपको कौन सा नेट के लिए ऑप्शन चाहिए, तो आप यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट की लिस्ट मिल जाती है, साथ में आपको उसका जो नंबर है वो भी आपको यहाँ पर दिया गया है। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी सब्जेक्ट आप लेना चाहें वो आप यहाँ पर ले सकते हैं। क्वेश्चन पेपर मीडियम इंग्लिश या हिंदी आपको किस लैंग्वेज में चाहिए वो आपको देना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर चूज करना है एग्जाम सिटी, तो आपका जो एग्जाम सिटी है वो आपको यहाँ पर चूज करना होगा। और ये फ्रेंड्स आपके एड्रेस के अकॉर्डिंग ही आपको स्टेट यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसके बाद आप यहाँ से जो आपके एग्जाम सेंटर्स हैं वो आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। चार सेंटर्स आपको यहाँ पर चूज करने होंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है फादर या गार्जियन का ऑक्यूपेशन क्या है, तो आपको ऑप्शन मिल जाते हैं, इनमें नहीं है तो आप अदर भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए फादर या गार्जियन का क्वालिफिकेशन क्या है वो आपको देना है। मदर का फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अगर कोई ऑप्शन आपका एप्लीकेबल नहीं है तो आप अदर यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद मदर की जो क्वालिफिकेशन है वो भी आपको देनी होगी। इसके बाद आप इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे, I agree करेंगे और सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद आता है फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन, जिसमें फ्रेंड्स आपको देखिए जो क्वालिफिकेशन है इसमें आपको जाना है। आप पास आउट हैं तो पास सेलेक्ट कर सकते हैं, अपेयरिंग है तो आप अपेयरिंग सेलेक्ट कर सकते हैं और आपका जो पासिंग ईयर है 2023 है, 24 है, 25 है, वो आपको सेलेक्ट करना होगा। अगर आप पास आउट हैं तो आप सिंपली पास आउट में आपको यहाँ पर ऑप्शंस मिल जाते हैं, आपको यहाँ पर ईयर ऑफ पासिंग देना है।
कोर्स या स्ट्रीम आपका कौन सा है, तो आपको देखिए यहाँ पर फ्रेंड्स मल्टीपल ऑप्शंस यहाँ पर मिल जाते हैं। आपके अकॉर्डिंग जो भी आपकी सब्जेक्ट रही है वो आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं। इसके बाद है फ्रेंड्स आप फाइनल ईयर या फाइनल ईयर का रिजल्ट अगर आपका अवेटेड है तो आप यहाँ पर येस या नो कर पाएंगे, क्योंकि आप पास आउट है तो आप ये ऑटोमेटिक नॉट एप्लीकेबल रहेगा। क्वालिफाइंग एग्जाम आपने इंडिया से किया है या आउटसाइड इंडिया किया है वो आपको देना है, किस स्टेट से किया है वो आपको यहाँ पर देना है। इसके बाद बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम क्या है, आपको देखिए लिस्ट मिल जाती है आपके बोर्ड या यूनिवर्सिटी की, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें नहीं है तो आप अदर भी यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अदर सेलेक्ट करने के बाद आपको उस यूनिवर्सिटी का नाम मेंशन यहाँ पर करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जब आप ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे, रिजल्ट आपका परसेंटेज है या सीजीपीए है वो आपको देना है। कितने में से कितने नंबर्स आपने यहाँ पर गेन किए हैं ये आपको देना होगा, परसेंटेज आपकी आ जाएगी। इसके बाद आपको इस कैप्चा कोड को फिल करना है। कैप्चा कोड फिल करने के बाद I agree करना है और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद एडिशनल डिटेल ऑप्शन है जो कि एमफिल का है। अगर आप फ्रेंड्स एडमिटेड हैं एमफिल में तो आप यस कर सकते हैं और जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं, नहीं है तो आप सिंपली नो करेंगे। ऐसे ही पीएचडी का ऑप्शन है तो आप यस या नो कर सकते हैं। इसके अलावा आपने कोई रिसर्च एक्सपीरियंस आपके पास रहा है तो आप यस या नो कर सकते हैं। एक्स सर्विसमैन है तो आप यस या नो कर सकते हैं और उसके बाद सिंपली आपको ये कैप्चा कोड देना है और इसके बाद यहाँ से I agree करके इसे सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद आता है आपका फ्रेंड्स डॉक्यूमेंट अपलोड। तो दो ही चीज़ें अपलोड करनी है आपको, फोटो और सिग्नेचर। साइज आपको दिया गया है, आपको यहाँ पर जेपीजी फॉर्मेट में ये अपलोड करना है। चूज फाइल पर क्लिक कीजिए, फाइल को सेलेक्ट कीजिए और उसका प्रीव्यू चेक करने के बाद ही आप आगे प्रोसेस कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो नेक्स्ट ऑप्शन है ये है आपकी रिव्यू एप्लीकेशन फॉर्म का। मतलब आपने अभी तक जो भी डिटेल फिल की है इस एप्लीकेशन फॉर्म में वो आपको देखने को मिलेंगी। आपका मोबाइल नंबर भी अगर वेरीफाइड आपने कर लिया है तो वेरीफाई शो करेगा, अगर नहीं किया है तो अब आपको वेरीफाई यहाँ पर करना ही होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे और नीचे आने पर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सबमिट का, आप यहाँ से फॉर्म को सबमिट कर देंगे। फॉर्म सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए आपसे पूछेगा कि आपने ये सब डिटेल्स चेक कर ली है, मतलब आपने जो भी डिटेल्स आप यहाँ पर टिक कर रहे हैं वो बिल्कुल सही से आपने चेक कर ली है। अगर आपको लगता है कि आपको कोई गलती हो गई है तो आप क्लोज करके बैक जाकर सही कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे फाइनल सबमिट कर देंगे। फाइनल सबमिट होने के बाद फ्रेंड्स आपके देखिए दो स्टेप कंप्लीट हो गए हैं। अब बचता है फाइनल ऑप्शन जो कि है फी पेमेंट का। अब फीस पेमेंट के लिए आपको पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने सेकंड ऑप्शन आएगा जिसमें आपको यहाँ पर पेमेंट गेटवे चूज करना है। अब इन तीनों में से आप कोई भी पेमेंट गेटवे चूज कर सकते हैं पेमेंट करने के लिए। तो फ्रेंड्स जो भी पेमेंट गेटवे आप चूज करते हैं उसके फ्रेंड्स मल्टीपल ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे। यहाँ पर ज़रूरी नहीं है एसबीआई के आपके पास अकाउंट हो, आपके पास किसी भी बैंक की नेट बैंकिंग है या एसबीआई की नेट बैंकिंग है या फिर आपके पास किसी भी बैंक का डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, आप यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स पेमेंट ऑप्शन चूज करने के बाद अब आपको कार्ड डिटेल्स को यहाँ पर फिल करना है और उसके बाद पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है।
जैसे ही आपका पेमेंट यहाँ पर कंप्लीट होगा या वेरीफाई होगा, आपका फॉर्म फाइनल सबमिट हो जाएगा और आपका जो कंफर्मेशन पेज है या फाइनल पेज है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप बाद में भी चाहें तो यहाँ पर अपने एप्लीकेशन नंबर, पासवर्ड और इस कैप्चा कोड को डालकर लॉगिन करेंगे तो उसके बाद फ्रेंड्स आपको आपका जो पीडीएफ है या प्रिंट आउट है वो आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैंने आपको जानकारी प्रोवाइड कर दी है कैसे आप UGC NET दिसंबर 2023 का Online Form Apply कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.